आज मैं आपके लिए आंवले की ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिससे आंवला खाना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा, बल्कि आप इसे मांग मांग कर खाएंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है और आप सभी को पता है कि आंवला कितना ज़्यादा हेल्दी होता है। तो बिना समय बर्बाद किए चलिए बना लेते हैं। इससे पहले hello everyone, Tripti home kitchen में आपका स्वागत है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम आंवले ले लेंगे। तो ये 500 ग्राम आंवले हैं। तो आंवलों को हमें क्या करना है, सबसे पहले धो लेना है। तो हम दो से तीन बार इसे अच्छे से धो लेंगे और आंवलों को धोने के बाद फिर अब हम अच्छे से पोंछ लेंगे। मैंने सभी आंवलों को अच्छे से पहले पोंछ लिया है और अब मैं इसे कद्दूकस कर रही हूँ। आपके पास जो भी मोटे छेद वाला कद्दूकस हो उससे आप आंवलों को कद्दूकस कर लीजिए। तो मैंने सभी आंवलों को कद्दूकस कर लिया है और अब मैंने ये मिश्री ली है। ये जो मिश्री है ये 500 ग्राम है। तो जितने आंवले हैं हमें उतनी ही मिश्री लेनी है। मिश्री की जगह आप चीनी या फिर गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हमें क्या करना है, मिश्री को पीसना है। तो पीसने से पहले हम क्या करेंगे, इसे हल्का सा क्रश कर लेंगे, क्योंकि अगर हम डायरेक्ट मिक्सी के जार में डालेंगे तो हमारी मिक्सी ख़राब हो सकती है। तो मैंने सारी मिश्री को क्रश कर लिया है और अब मैं इसे मिक्सी के जार में डाल दे रही हूँ और इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। इसका हमें बिल्कुल फाइन पाउडर बनाना है। तो मैंने इसे पीस लिया है और अब हम एक कोई भी कढ़ाई ले लेंगे और उसके अंदर एक कप मिश्री का पाउडर डालेंगे। मिश्री का पाउडर डालने के बाद पाउडर को कढ़ाई में फैला देंगे और उसके बाद इसके ऊपर हम कद्दूकस किया हुआ आंवला डाल देंगे। तो मैंने अभी एक कप मिश्री का पाउडर डाला था, तो एक कप ही मैं इसके ऊपर जो आंवला हमने कद्दूकस करके रखा है वो इसके ऊपर डाला है। आंवले को भी इसके ऊपर फैला देंगे और अब हम वापस से मिश्री का पाउडर डालेंगे। तो मैंने टोटल अभी तक दो कप मिश्री का पाउडर इसके ऊपर डाल दिया है और इसके ऊपर अब हम डालेंगे कद्दूकस किया हुआ आंवला। आंवले को भी इसके ऊपर डाल करके फैला देंगे और आंवले डालने के बाद मैं वापस से इसके ऊपर पिसी हुई मिश्री डाल रही हूँ। तो अब मैं इसमें आधा कप पिसी हुई मिश्री डाल रही हूँ और आधा कप ही अब हम इसके ऊपर आंवला डालेंगे। तो दोनों चीज़ें मैंने बराबर बराबर मात्रा में डाली है, नाप कर डाली है। आप कोई भी कटोरी ले लीजिए या कोई भी बर्तन ले लीजिए, उससे आप नाप करके बराबर बराबर मात्रा में सभी चीज़ें डाल सकते हैं। और अब हम कढ़ाई को गैस पर रख देंगे और सबसे पहले हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे, क्योंकि हमें इसे लो फ्लेम पर ही बनाना है। फिर ढक करके तब तक पकाएंगे जब तक कि मिश्री हल्की सी पिघलने ना लगे। तो अब इसको पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं, तो ढक्कन हटा लेते हैं। तो अब आप देख सकते हैं कि जो हमारी मिश्री है वो पिघलना शुरू हो गई है। तो इस समय हम आंवले और मिश्री को अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। हमें बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से ही चलाना है। आंवले अगर बहुत ज़्यादा तेज़ी से चलाएंगे तो वो टूट जाएंगे।
और अब हम इसे वापस से ढक देंगे और तब तक पकाएंगे जब तक कि मिश्री पूरी तरीके से पिघल ना जाए। तो मैंने इसे ढक दिया है और अब आप देखिए जब मैं ढक्कन हटा रही हूँ तो मिश्री पूरी तरीके से पिघल चुकी है और काफ़ी सारा पानी इसने छोड़ दिया है। तो इस समय अब हमें पानी को सुखाना है, तो हमें बीच-बीच में चलाते हुए ही पूरा ये murabba बनाना है। तो मैंने इसे वापस से ढक दिया है और अब आप देख सकते हैं कि जो ये आंवला है वो काफ़ी गाढ़ा होना शुरू हो गया है। तो इस समय हम क्या करेंगे, इसके अंदर हल्दी डाल देंगे। तो मैं इसमें वन फोर टी स्पून हल्दी डाल रही हूँ। हल्दी मैं सिर्फ कलर के लिए डाल रही हूँ, वैसे तो हल्दी फ़ायदेमंद बहुत होती है। आप चाहें तो इसकी जगह केसर भी डाल सकते हैं या फिर फूड कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसे ढक देंगे और इसे पूरी तरीके से पकने देंगे जब तक कि इसका पूरा पानी सूख ना जाए। तो हमें बीच-बीच में चलाते हुए ही इसे पकाना है और गैस की फ्लेम को हमें लो रखना है। तो अब आप देख सकते हैं मैंने ढक्कन को हटाया है तो इसका काफ़ी सारा पानी सूख चुका है, लेकिन अभी भी पूरा पानी नहीं सूखा है। तो अभी हम ढक करके इसका पूरा पानी पहले सूखने देंगे। तो अब हम वापस से ढक्कन हटाते हैं तो देखिए इसका पूरा पानी अच्छे से सूख चुका है। तो लगभग हमारा murabba तैयार है, लेकिन लास्ट में इसका स्वाद बढ़ाने के लिए हम थोड़ा सा इसमें काला नमक डालेंगे। काला नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा सा ही डालेंगे। साथ में थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और हमारा जो आंवले का murabba है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। आप महीनों भर इसे एयर टाइट कंटेनर में भर के रखिए, ये ख़राब नहीं होता है। तो आप फ्रेंड्स एक बार इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगता है और हेल्दी तो है ही, जैसा आप सभी को पता है कि आंवला बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। तो फ्रेंड्स एक बार रेसिपी को ट्राई करिए और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।